गूड यूनिंग बच्चो आपकी क्लास है थर्ड इंग्लिश मीडियम आपका सबसेक्ट है जीके जीके में हम पढ़ेंगे चैप्टर नमबर ट्वेंटी फाइब जिसका नेम है टाइटल्स टाइटल्स मतलब होते हैं सर्व नाम जो उन्हें उच नाम दिया जाता है जिससे हम निकनेम्स भी कहते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं निकनेम्स and titles are not real names of great people those are given to them by their friends, admirers and followers निकनेम्स या titles जो great people होते हैं वो उनके real name नहीं होते हैं उनके real names होते हैं जो उनके प्रसंशकों के द्वारा या उनके अनुवाईयों के द्वारा दिये जाते हैं उपना वो होते हैं उनके real name Real names are given in a column A and titles are given in a column B Write the correct number of the column B in the boxes given in the column A One has been done for you Column A में हमें उनके correct titles name दिये हुए हैं and column B में हमें उनके admires के दिये हुए name दिये हुए हैं उनके titles दिवे हैं अब हम middle में उनके answer से दिखेंगे चलिए start करते हैं हम No.1 column A No.1 मोहन दास के गांधी इसका answer already लिखा हुआ है No.5 महात्मा मोहन दास करंचंद गांधी को किसकी उपाधी मिली हुई हैं? महात्मा की और यह उपाधी उन्हें किसके दी हैं? उनके friends ने दी हैं, उनके followers ने दी हैं, उनके admirers ने दी हुई है No.2 जवाहरलाल नहरू इसका answer है No.9 पे लेट सी हम देखते हैं No.9 किसी को पता है जवाहरलाल नहरू को कौन सी उपाधी दी गई हैं, उनके admirers के द्वारा चाचा की किसकी उपाधी दी गई है? चाचा की तो हम यहाँ पे लिखेंगे No.9 No.3 वल्लबाई पटेल answer ही सरदार, सरदार वल्लबाई पटेल सरदार की उपाधी वल्लबाई पटेल को दी गई है No.4 शुबास चंद्र बोज answer is No.12 No.12 पे आएगा नेता जी सुबास चंद्र बोज No.5 जै प्रकास नारायन answer is No.11 लोकनायक जै प्रकास नारायन को लोकनायक की उपाधी दी गई थी No.6 C राजगोपाल चारी No.15 इस राजाजी राजगोपाल चारी को राजाजी की उपाधी मिली हुई थी No.7 लाला लचपत राई answer is 2 लायन ओफ पंजाब लाला लचपत राई को लायन ओफ पंजाब की उपाधी दी गई थी No.8 रबिंधरनाथ टैगोर No.14 गुरुदेव रबिंधरनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधी दी हुई थी No.9 एमेस गोलवलकर answer आएगा answer is third गुरुजी No.10 शरोजनी नाइडू answer is seven आएए हम देखते हैं सरोजनी नाइडू को किसकी उपाधी मिली थी No.7 नाइट एंगल ओफ इंडिया No.11 बाल गंगाधर टिलग answer is four आएए हम देखते हैं बाल कंगाधर को किसकी उपाधी दी गई थी उनके एड्मायर्स के द्वारा उनके फॉलवर्स के द्वारा लोक मान्य No.12 श्रीमती इंडरा गांधी answer is six प्रियधर्शनी नमबर 13 चित्रंजन दास answer is six देश बंधू चित्रंजन दास को देश बंधू को उपाधी मिली थी No.14 विनोभा भावे No.8 आचायरे विनोभा भावे को आचायरे की उपाधी मिली थी No.15 टिप्पु सुल्तान answer is No.13 दाइगर ओफ मैसूर टिप्पु सुल्तान को दाइगर ओफ मैसूर की उपाधी मिली थी ठीके वच्चों आपको समझ आया इसमें इनके ओरिजनल नेम से जादा जो इने उपाधी दी जाती है जो इनको सर्वनाम दिया जाता है उनके नेम लिखे हुए थे जो कि उनके प्रसंसोकों के द्वारा उन्हें दिया जाता है उनके अच्छे कारे की वज़स है ठीके वच्चों ये आपको याद रखना है और घर पे ये चैप्टर फिर से रीड करना है और आपको आपके बुक में आंसर के साथ लिखना है